नमस्कार दोस्तों, मैं रोहित आपका स्वागत करता हूं आपके अपने channel study with ALISH ALEX पर। और आप जानते हैं हम अपने चैनल के माध्यम से RO ARO की तैयारी करा रहे हैं और हमारा उद्देश्य है आपको कम समय में बेहतर कंटेंट उपलब्ध कराना। और इसी कड़ी में आगे जुड़ते हुए आज का एक और हमारा वीडियो हो जाएगा और ये हो जाएगा भारतीय संविधान से। भारतीय संविधान के TOP-100 क्वेश्चन आपको इस वीडियो में मिलने वाले हैं और ये वो क्वेश्चन है जो बार-बार आपकी परीक्षा में एज इट इज़ उठाकर पूछ लिए जाते हैं। और ये वीडियो यूपी पुलिस के लिए भी हेल्पफुल हो जाएगा क्योंकि यही क्वेश्चन है जो बार-बार सभी परीक्षाओं में पूछे जाते रहे हैं। तो चलिए देर न करते हुए शुरू कर लेते हैं आज का वीडियो और ये हो जाएगा भारतीय संविधान से टॉप इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। और हमारा आज का पहला क्वेश्चन हो जाता है, निम्नलिखित में से किस अधिनियम में कलकत्ता में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना का प्रावधान किया गया था? कलकत्ता में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना का प्रावधान किया गया था, तो कौन सा वो एक्ट हो जाता है ये आपको बताना है। हम आपका ज़्यादा समय नहीं लेंगे और फटाफट जो है आपको 100 क्वेश्चन करा देते हैं। और इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा आपका रेगुलेटिंग एक्ट 1773। 1773 में कलकत्ता में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना का प्रावधान किया गया था। और यहाँ बात करेंगे इसके बारे में। 1773 में रेगुलेटिंग एक्ट में कलकत्ता में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना का प्रावधान किया गया था और इसकी जो स्थापना है ये 1774 में की गई थी। और सर एलिजा एम्पे, ये नाम आपको याद रखना, ये कई बार आप जो है आपकी परीक्षा में पूछा जाएगा। एलिजा एम्पे इसके प्रमुख मुख्य न्यायाधीश हो जाते हैं, ठीक है। आपसे पूछा जाएगा प्रथम मुख्य न्यायाधीश कौन थे, तो वो आपके एलिजा एम्पे हो जाते हैं, ठीक है। आपने देख लिया है 1773 में जो है प्रावधान आया था और 1774 में जो है इसकी स्थापना कर दी गई थी। एलिजा एम्पे प्रथम मुख्य न्यायाधीश हो जाते हैं। और ये वो क्वेश्चन है जो बार-बार आपकी परीक्षा में इसी तरह से पूछे जाते हैं। सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना के संबंध में निम्नलिखित में से कौन से कथन सही हो जाएंगे? सही कथन आपको बताना है कौन-कौन से हो जाते हैं। दोनों कथनों को जो है आपको देख लेना है। कलकत्ता में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट के द्वारा की गई थी, तो ये तो आपका करेक्ट हो जाता है। 1773 का था वो एक्ट जिसके द्वारा कलकत्ता में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना की गई थी। और लेमेस्टर इस न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश, तो ये आपका गलत हो जाता है। लेमेस्टर इस न्यायालय के प्रथम मुख्य न्यायाधीश नहीं थे। कौन थे ये हम आपको पहले बता चुके हैं। एलिजा एम्पे थे आपके न्यायालय के प्रथम मुख्य न्यायाधीश, ठीक है। तो दूसरा आपका गलत हो जाता है, एक आपका करेक्ट हो जाएगा और एक दिया गया है आपको ऑप्शन नंबर ए में, ठीक है। केवल एक आपका जो है ये करेक्ट हो जाता है। और ये क्वेश्चन आपसे आर ओ की परीक्षा में पूछा गया है। किस अधिनियम के द्वारा ब्रिटिश संसद ने चाय और चीन के साथ व्यापार को छोड़कर ईस्ट इंडिया कंपनी के भारत के साथ व्यापारिक एकाधिकार को समाप्त कर दिया था? एकाधिकार को समाप्त कर दिया था, कौन सा हो जाएगा ये?
तो ये हो जाता है आपका 1813 का चार्टर्ड अधिनियम, ठीक है। इसके द्वारा ब्रिटिश संसद ने चाय और चीन के साथ व्यापार को छोड़कर ईस्ट इंडिया कंपनी के भारत के साथ व्यापारिक एकाधिकार को समाप्त कर दिया था, ठीक है। यही क्वेश्चन है जो बार बार आपकी परीक्षा में एज इट इज उठकर आ जाते हैं और ये भी जो है आपसे आर ओ आर ओ की परीक्षा में पूछा गया है। ब्रिटिश संसद के किस अधिनियम ने भारत में व्यापार पर ईस्ट इंडिया कंपनी के एकाधिकार को समाप्त किया था? किस अधिकार को समाप्त किया था? तो ये भी आपका 1873 का चार्टर्ड एक्ट हो जाता है, ठीक है। ब्रिटिश संसद के भारत में व्यापार पर ईस्ट इंडिया कंपनी के एकाधिकार को समाप्त कर दिया गया था 1813 के चार्टर्ड एक्ट के द्वारा। और ये हो जाता है हमारा पाँच नंबर, किस अधिनियम ने भारतवासियों को अपने देश के प्रशासन में कुछ हिस्सा लेना संभव बनाया था? तो ये आपका हो जाता है चार्टर्ड एक्ट 1833, ठीक है। ये आपको याद रखना है, चार्टर्ड एक्ट 1833 के द्वारा भारतवासियों को अपने देश के प्रशासन में कुछ हिस्सा लेना संभव कर दिया गया था। और ये हो जाता है हमारा छह नंबर, निम्नलिखित में से किस अधिनियम के अंतर्गत भारतीय विधान परिषद को बजट पर बहस करने की शक्ति प्राप्त हुई है? बजट पर बहस करने की शक्ति प्राप्त हुई है किसके द्वारा हो जाती है? तो ये हो जाता है आपका भारतीय परिषद अधिनियम अट्ठारह सौ बानवे, ठीक है। ये हो जाता है अट्ठारह सौ बानवे और ये आपको याद रखना है, ये बार बार क्वेश्चन जो है रिपीट होते रहते हैं। क्वेश्चन नंबर सात हो जाएगा, ब्रिटिश भारत में सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व की व्याख्या निम्नलिखित में से किस अधिनियम द्वारा की गई थी? किस अधिनियम के द्वारा की गई थी ये आपको बताना है। सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व की व्याख्या, तो इसका जो करेक्ट आंसर है यह आपका हो जाता है बी, यानी मार्ले मिंटो सुधार 1909 के द्वारा सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व की व्यवस्था की गई थी। क्वेश्चन नंबर आठ हो जाता है, 1909 का अधिनियम संबंधित था। 1909 का अधिनियम था यानी मार्ले मिंटो जो एक्ट था ये किससे संबंधित था? तो ये हो जाता है आपका पृथक मताधिकार क्षेत्र के लागू करने से, ठीक है, इसीलिए जो है ये हो जाता है। नौ नंबर हो जाएगा, निम्नलिखित में से किस एक अधिनियम द्वारा भारत में संघीय न्यायालय की स्थापना की गई थी? भारत में संघीय न्यायालय की स्थापना की गई थी। संघीय न्यायालय की जो स्थापना है ये आपकी एक अक्टूबर और उन्नीस सौ सैंतीस को की गई थी, ठीक है, ये आपको याद रखना है। उन्नीस सौ सैंतीस को संघीय न्यायालय की स्थापना की गई थी और ये जो सारे ऑप्शन है ये आपके गलत हो जाते हैं और इसमें से करेक्ट हो जाएगा उपरोक्त में से कोई नहीं।
दस नंबर देख लेते हैं। भारत का संघीय न्यायालय निम्नलिखित में किस वर्ष में स्थापित किया गया था? किस वर्ष में स्थापित किया गया था ये आपको बताना है। तो ये हो जाता है आपका उन्नीस सौ सैंतीस में। उन्नीस सौ सैंतीस में भारत का संघीय न्यायालय स्थापित किया गया था। निम्नलिखित में किस अधिनियम ने केंद्र में द्वैत शासन प्रणाली की स्थापना की थी? द्वैत शासन प्रणाली की स्थापना किस वर्ष की गई है ये आपको बताना है। तो ये हो जाता है आपका भारत शासन अधिनियम 1935 के द्वारा। केंद्र में द्वैत शासन प्रणाली स्थापित की गई थी भारत शासन अधिनियम 1935 के द्वारा। भारतीय विधान पालिका प्रथम बार द्विसदनीय बनाई गई थी। द्विसदनीय प्रथम बार कब बनाई गई थी? तो ये हो जाता है आपका 1919 के भारत सरकार अधिनियम के द्वारा, ठीक है। भारत 1919 में कौन सा आया था? 1919 में आपका मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार आया था, ठीक है। तेरह नंबर देख लेते हैं। केंद्र में कौन सा एक्ट द्विसदनीय विधायिका लाया था? द्विसदनीय विधायिका लाया था, कौन सा हो जाता है? तो ये हो जाता है आपका 1919 का एक्ट, ठीक है। 1919 का एक्ट हो जाता है जो द्वि विधानसभा लाया था। और ये हो जाता है हमारा फोर्टीन नंबर। भारतीय सिविल सेवा के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा एक कथन सही है? सही आपसे पूछा गया है, कौन सा सही हो जाएगा ये आपको बताना है। यहाँ जो है केवल दो दिए गए हैं। और बात कर लेते हैं, भारत सरकार अधिनियम 1919 में भारतीय सिविल सेवा के लिए एक अलग परीक्षा का प्रावधान किया गया जो भारत में होनी थी। तो ये तो आपका करेक्ट हो जाता है। भारत सरकार अधिनियम में 1919 में भारतीय सिविल सेवा के लिए एक अलग परीक्षा का प्रावधान किया गया था, ठीक है, ये आपका हो जाता है करेक्ट। बात करेंगे दूसरे पॉइंट के बारे में। भारतीय सिविल सेवा में 1941 में भारतीयों का प्रतिशत यूरोपवासियों से अधिक था, तो ये भी आपका करेक्ट हो जाता है। यहाँ आपके दोनों ऑप्शन जो है करेक्ट हो गए हैं और दोनों ऑप्शन दिए गए हैं आपके ऑप्शन नंबर सी में, ठीक है। और ये भी क्वेश्चन जो है आपसे RO ARO की परीक्षा में पूछा गया है, दोनों आपके करेक्ट हो जाते हैं। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को अपने दोस्तों में भी शेयर कर सकते हैं और हमें मोटिवेट करने के लिए एक लाइक तो आप कर सकते हैं। और हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ने के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह हो जाता है, भारत सरकार अधिनियम 1919 के अंतर्गत भारतीय विधायिका का अंतिम निर्वाचन किस वर्ष में आयोजित किया गया था? किस वर्ष में आयोजित किया गया था ये आपको बताना है।
तो इसका करेक्ट आंसर हो जाता है 1945। 1945 में भारत सरकार अधिनियम 1919 के अंतर्गत भारतीय विधायिका का अंतिम निर्वाचन ये आयोजित हुआ था। और 16 नंबर देख लेते हैं। राष्ट्रपति की अध्यादेश निर्गत करने की शक्ति प्रेरित है। किससे प्रेरित हो जाएगी राष्ट्रपति की अध्यादेश निर्गत करने की शक्ति? तो ये हो जाता है आपका भारत सरकार अधिनियम 1935। ठीक है, इसके द्वारा राष्ट्रपति की अध्यादेश निर्गत करने की शक्ति प्रेरित हो जाती है। 17 नंबर देख लेते हैं। भारत के संविधान में केंद्र और राज्यों के बीच किया गया शक्तियों का विभाजन इनमें से किसमें उल्लेखित योजना पर आधारित है? किसमें आधारित हो जाएगा ये आपको बताना है। तो ये हो जाता है आपका भारत सरकार अधिनियम 1935। ठीक है, ये आपका करेक्ट आंसर हो जाता है। बात करेंगे 18 के बारे में। एक संघीय व्यवस्था और केंद्र में द्वैत शासन भारत में लागू किया गया था। द्वैत शासन भारत में लागू किया गया था। तो ये हो जाता है आपका 1935 के अधिनियम के द्वारा संघीय व्यवस्था और केंद्र में द्वैत शासन को भारत में लागू किया गया था। 19 नंबर देखते हैं। अखिल भारतीय महासंघ स्थापित करने का प्रावधान शामिल किया गया था। अखिल भारतीय महासंघ स्थापित करने का प्रावधान, तो ये हो जाता है भारत सरकार अधिनियम 1935 के द्वारा। निम्नलिखित में से किसी एक अधिनियम ने भारत में संघीय व्यवस्था दी थी? कौन से अधिनियम के द्वारा भारत में संघीय व्यवस्था दी गई है? तो ये हो जाता है आपका भारत सरकार अधिनियम 1935 के द्वारा। ठीक है, भारत सरकार अधिनियम 1935 के द्वारा भारत में संघीय शासन की व्यवस्था दी गई है। 1935 के अधिनियम के द्वारा स्थापित संघ में अवशेष शक्तियां किसको दी थी? अवशेष शक्तियां किसको दी गई हैं? तो ये हो जाता है आपका गवर्नर जनरल को। ठीक है, या नाम आपको याद रखना है। 1935 के अधिनियम के द्वारा स्थापित संघ में अवशेष शक्तियां एक गवर्नर जनरल को दी गई थी। 1935 का गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट क्यों महत्वपूर्ण हो जाता है? 1935 का गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट पूछा गया, क्यों महत्वपूर्ण ये हो जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाता है यह भारतीय संविधान का प्रमुख स्रोत हो जाता है। ठीक है, 1935 का गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट इसीलिए महत्वपूर्ण हो जाता है क्योंकि यह भारतीय संविधान का प्रमुख स्रोत होता है।
निम्नलिखित अधिनियमों में किस अधिनियम के फलस्वरूप बर्मा भारत से अलग हुआ था? बर्मा जो है ये भारत से अलग हुआ था। कौन सा अधिनियम हो जाता है? तो ये हो जाता है आपका गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935। इसके द्वारा बर्मा को भारत से अलग कर दिया गया था 1937 में, ठीक है, ये आपको याद रखना है। बर्मा भारत से अलग हुआ था 1937 में, लेकिन एक्ट कौन सा था? एक्ट था वो 1935 का। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 के द्वारा 1937 में बर्मा को अलग कर दिया गया है। और यहाँ भी जो है दिखाया गया है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 के प्रावधानों के अनुरूप वर्ष 1937 में बर्मा को भारत से अलग कर दिया गया है। भारत के लिए संविधान में रचना हेतु संविधान सभा का विचार निम्नलिखित में से सर्वप्रथम किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया था? संविधान सभा का जो विचार है सर्वप्रथम किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया था, ये आपको बताना है। तो ये हो जाती है आपकी स्वराज पार्टी। स्वराज पार्टी में 1934 में जो है भारत के लिए संविधान सभा की रचना हेतु संविधान सभा का विचार रखा था। और अगर अभी तक आपने हमारा जो है लास्ट 12 महीने का उत्तर प्रदेश का करंट अफेयर नहीं देखा है तो आप हमारे चैनल पर विजिट करेंगे, वहाँ आपको उत्तर प्रदेश स्पेशल के नाम से एक प्लेलिस्ट मिल जाएगी। वहाँ जाकर आप जनवरी से दिसंबर मैराथन क्लास ये देख सकते हैं। इसमें आपको पिछले 12 महीने का करंट अफेयर मिल जाएगा उत्तर प्रदेश का, और इसमें लगभग आपको 200 से 250 क्वेश्चन जो है मिलने वाले हैं, और ये आपको सभी परीक्षा के लिए हेल्पफुल भी होने वाला है। स्वतंत्रता के पूर्व दिनों में प्रारंभ में किसने संविधान निर्मात्री सभा का विचार प्रस्तुत किया था? किसके द्वारा संविधान निर्मात्री सभा का विचार प्रस्तुत किया गया था? तो ये हो जाते हैं आपके M N Roy. M N Roy के द्वारा सर्वप्रथम संविधान निर्मात्री सभा का विचार प्रस्तुत किया गया था। और अगला क्वेश्चन हो जाएगा, एक निर्वाचित संविधान सभा द्वारा भारत के संविधान का निर्माण करने का प्रस्ताव किया गया था। भारत के संविधान का निर्माण करने का प्रस्ताव ये हो जाता है आपका क्रिप्स मिशन के द्वारा, ठीक है। और क्रिप्स मिशन ये आ जाता है आपका 1942 में, ठीक है। और ये हो जाता है हमारा 27 नंबर, कैबिनेट मिशन योजना के अंतर्गत संविधान निर्मात्री परिषद में प्रत्येक प्रांत को आवंटित सदस्य संख्या निर्धारित करने के लिए एक प्रतिनिधि कितने जनसंख्या के अनुपात में हो जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर जो है कभी नहीं बदलता, यही होता है 10 लाख व्यक्ति पर, ठीक है, 10 लाख व्यक्ति पर एक प्रतिनिधि हो जाता है। और ये हो जाता है हमारा 28, इन व्यक्तियों में से कौन कैबिनेट मिशन का सदस्य नहीं था? कैबिनेट मिशन का सदस्य कौन सा नहीं है ये आपको बताना है। तो ये हो जाते हैं आपके स्टेफोर्ड क्रिप्स, ये आपके कैबिनेट मिशन के सदस्य हो जाते हैं। पैथिक लॉरेंस भी हो जाते हैं और ए बी अलेक्जेंडर भी हो जाते हैं, लेकिन विलियम वुड जो है ये आपके कैबिनेट मिशन के सदस्य नहीं है।
निम्नलिखित में कौन अगस्त 1946 में गठित प्रथम अनंतरिम राष्ट्रीय सरकार का सदस्य नहीं था? प्रथम अनंतरिम राष्ट्रीय सरकार का सदस्य कौन नहीं था? तो ये हो जाते हैं आपके doctor S Radhakrishnan. Doctor S Radhakrishnan अगस्त 1946 में गठित प्रथम अनंतरिम राष्ट्रीय सरकार का सदस्य नहीं थे। प्रथम अनंतरिम राष्ट्रीय सरकार की घोषणा की गई थी। प्रथम अनंतरिम राष्ट्रीय सरकार की घोषणा तो ये हो जाती है आपकी 24 अगस्त 1946 को प्रथम राष्ट्रीय सरकार की घोषणा की जाती है, जो अनंतरिम थी। संविधान सभा में सदस्यों का चुनाव कैसे हुआ था? उस समय संविधान सभा में सदस्यों का चुनाव कैसे हुआ था? तो ये हो जाता है आपका प्रांतीय सभाओं के द्वारा। प्रांतीय सभाओं के द्वारा संविधान सभा में सदस्यों का चुनाव हुआ था। संविधान सभा के चुने हुए स्थायी अध्यक्ष कौन हो जाते हैं? संविधान सभा के चुने हुए स्थायी अध्यक्ष, तो स्थायी अध्यक्ष जो है ये आपके राजेंद्र प्रसाद हो जाते हैं। और अगर आपसे अस्थायी पूछा जा सकता है तो ये आपके सच्चिदानंद सिन्हा हो जाते हैं अस्थायी। दोनों आपसे पूछे जाते हैं और बार-बार आपकी परीक्षा में ये पूछे जाते हैं। संविधान सभा की प्रथम बैठक की अध्यक्षता किसके द्वारा की गई है? प्रथम बैठक की अध्यक्षता की बात की गई है तो ये हो जाते हैं आपके डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा के द्वारा संविधान सभा की प्रथम बैठक की अध्यक्षता की गई है। भारतीय संविधान सभा के उद्घाटन अधिवेशन की अध्यक्षता की गई है। भारतीय संविधान सभा के उद्घाटन अधिवेशन की अध्यक्षता ये किसके द्वारा की गई है? तो ये की गई है आपकी सच्चिदानंद सिन्हा के द्वारा। ठीक है, प्रथम अधिवेशन की बात की गई है तो ये डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा हो जाते हैं। और ये हो जाता है हमारा 35 नंबर। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को संविधान सभा का सभापति चुना गया था। कब चुना गया था राजेंद्र प्रसाद को, ये आपको बताना है। तो ये हो जाते हैं दिसंबर 1946 में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को संविधान सभा का सभापति चुना गया था। भारत की संविधान निर्मात्री सभा के अध्यक्ष कौन थे? संविधान निर्मात्री सभा के अध्यक्ष आपसे पूछे गए हैं। तो ये हो जाते हैं आपके डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद संविधान निर्मात्री सभा के अध्यक्ष हो जाते हैं। स्वतंत्र भारत की संविधान सभा के अध्यक्ष कौन थे, ये आपको बताना है। स्वतंत्र भारत की संविधान सभा के अध्यक्ष कौन हो जाते हैं? तो ये हो जाते हैं आपके डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद।
संविधान सभा के प्रथम मनोनीत उपसभापति कौन हो जाते हैं? उपसभापति आपसे पूछे गए कौन हो जाते हैं? प्रथम मनोनीत आपसे पूछे गए तो ये हो जाते हैं आपके फ्रैंक एंथोनी। ठीक है, ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। फ्रैंक एंथोनी हो जाती है संविधान सभा के प्रथम मनोनीत उपसभापति। भारतीय सभा की स्थापना की गई थी। संविधान सभा की स्थापना की गई थी, ये कब की गई थी ये आपको बताना है। तो ये हो जाता है आपका 9 दिसंबर 1946 को भारतीय संविधान सभा की स्थापना की गई है। और स्थापना का वर्ष भी आपको याद रखना, यहाँ से भी जो है डायरेक्ट क्वेश्चन आपसे पूछ लिया जाता है। यहाँ भी जो है वही क्वेश्चन दिया गया है। संविधान सभा का गठन हुआ था। संविधान सभा का गठन कब हुआ था? तो ये हो जाता है आपका दिसंबर 1946 में संविधान सभा का गठन हो जाता है। भारत की संविधान सभा का प्रथम अधिवेशन शुरू हुआ था। भारत की संविधान सभा का प्रथम अधिवेशन शुरू हुआ था, ये कब से हो जाता है? तो ये हो जाता है आपका 9 दिसंबर 1946 से। ठीक है, ये आपको याद रखना है। 9 दिसंबर 1946 को भारत की संविधान सभा का प्रथम अधिवेशन शुरू हो जाता है। ये हो जाता है हमारा बयालीस नंबर। भारतीय संविधान सभा की प्रथम बैठक हुई थी। प्रथम बैठक आपसे पूछी गई है कब हो जाती है? तो ये हो जाती है आपकी 9 दिसंबर 1946 को भारतीय संविधान सभा की प्रथम बैठक आयोजित हो जाती है। जवाहरलाल नेहरू ने भारत की संविधान सभा की किस बैठक में उद्देश्य प्रस्ताव रखा था? उद्देश्य प्रस्ताव कौन सी बैठक में रखा गया था? तो ये हो जाता है आपकी पांचवी बैठक में उद्देश्य प्रस्ताव रखा गया था जवाहरलाल नेहरू के द्वारा। भारत को एक संविधान देने का प्रस्ताव संविधान सभा द्वारा पारित किया गया था। ये कब पारित किया गया था? तो ये हो जाता है आपका जनवरी 22 उन्नीस को। ठीक है, 22 जनवरी 1947 को भारत को एक संविधान देने का प्रस्ताव संविधान सभा द्वारा पारित किया गया था। संविधान सभा के सम्मुख संविधान की प्रस्तावना का प्रस्ताव किसने रखा था? किसने रखा था संविधान की प्रस्तावना का प्रावधान? संविधान की प्रस्तावना का प्रस्ताव तो ये हो जाते हैं आपके जवाहरलाल नेहरू। जवाहरलाल नेहरू के द्वारा संविधान सभा के सम्मुख संविधान की प्रस्तावना का प्रस्ताव रखा गया था।
छियालीस नंबर देख लेते हैं। संविधान सभा में उद्देश्य प्रस्ताव निम्न में से किस एक के द्वारा प्रस्तुत किया गया था? उद्देश्य प्रस्ताव किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया था? तो ये हो जाते हैं आपके पंडित जवाहरलाल नेहरू, इनके द्वारा संविधान सभा में उद्देश्य प्रस्ताव प्रस्तुत किया गया था। भारत की संविधान सभा की अंतिम बैठक की सही तिथि को बताइए। सही तिथि आपको बताना है भारतीय संविधान सभा की अंतिम बैठक की। अंतिम बैठक कब हो जाती है ये आपको बताना है। तो ये हो जाता है 24 जनवरी 1950 को अंतिम तिथि हो जाती है संविधान सभा की बैठक की। ठीक है, संविधान सभा की आपसे ये भी पूछ लिया जाएगा कि संविधान सभा की अंतिम बैठक कब हुई है, तो ये 24 जनवरी 1950 को हो जाती है। भारत के संविधान के निर्माण में संविधान सभा को कितना समय लगा था? संविधान सभा को कितना समय लगा था निर्माण में? तो ये हो जाता है आपका दो वर्ष ग्यारह माह और अट्ठारह दिन का समय लगा था भारत के संविधान के निर्माण में। ये हो जाता है हमारा उनचास नंबर। भारतीय संविधान के निर्माण के समय संवैधानिक सलाहकार कौन थे? तो संवैधानिक सलाहकार ये आपके बी एन राव हो जाते हैं। ठीक है, ये हो जाते हैं आपके संवैधानिक सलाहकार। और ये हो जाता है आज का हमारा पचासवां क्वेश्चन। भारतीय संविधान का प्रथम प्रारूप तैयार किया गया था। प्रथम प्रारूप तैयार किया गया था, ये कब तैयार किया गया था, किसके द्वारा तैयार किया गया था? तो ये आपके बी एन राव के द्वारा तैयार किया गया था भारतीय संविधान सभा का प्रथम प्रारूप। इक्यावन नंबर देख लेते हैं। भारत का संविधान पूर्ण रूप से तैयार हुआ था, पूर्ण रूप से बनकर तैयार हो गया था, कब हो गया था? तो ये हो जाता है आपका 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को भारत का संविधान पूर्ण रूप से तैयार हो गया था, लेकिन इसको लागू किया गया था जनवरी 26 जनवरी 1950 को। ठीक है, ये लागू किया गया था इस तरह से। भारतीय संविधान को संविधान सभा द्वारा अंगीकृत किया गया था। कब अंगीकृत किया गया था ये आपको बताना है। तो ये हो जाता है आपका 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को ये अंगीकृत कर दिया गया था। संविधान सभा द्वारा भारतीय संविधान को स्वीकृत किया गया था। कब स्वीकृत किया गया था संविधान सभा द्वारा भारतीय संविधान को? तो ये हो जाता है आपका 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को स्वीकृत कर लिया गया था संविधान सभा द्वारा भारतीय संविधान को, और लागू किया गया था आपका 26 जनवरी 1950 को। भारत का संविधान किस तिथि को अपनाया गया था यह आपको बताना है। क्वेश्चन को जो है कई तरह से एग्जामिनर आपसे घुमा फिरा कर पूछता रहता है। यहाँ पूछा गया है भारत का संविधान किस तिथि को अपनाया गया था।
तो ये हो जाता है आपका 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को भारत का संविधान अपनाया गया था। भारतीय संविधान कब लागू हुआ था ये आपको बताना है। भारतीय संविधान लागू हुआ था, लागू हो जाता है ये 26 जनवरी 1950 को। ठीक है, ये आपको याद रखना है, 26 जनवरी 1950 को लागू हो जाता है। भारतीय संविधान दिवस मनाया जाता है। भारतीय संविधान दिवस कब मनाया जाता है ये आपको बताना है। तो ये हो जाता है आपका 26 नवंबर को भारतीय संविधान दिवस मनाया जाता है। 57 हो जाएगा। भारतीय संविधान को अपनाया गया था। भारतीय संविधान को संवैधानिक सभा के द्वारा अपनाया गया था। ठीक है, करेक्ट आंसर आपका ये हो जाता है। और ये कब अपनाया गया था? ये आपका 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अपनाया गया था भारतीय संविधान सभा के द्वारा। 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को संवैधानिक सभा के द्वारा अपनाया गया था भारतीय संविधान को। भारतीय संविधान को 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को किसके द्वारा अधिनियमित किया गया था? किसके द्वारा इसको अधिनियमित किया गया था? तो ये हो जाते हैं आपके संविधान सभा के द्वारा भारतीय संविधान को 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अधिनियमित किया गया था। 59 की बात करेंगे। भारत का संविधान अंगीकृत एवं अधिनियमित हुआ था, कब हुआ था ये आपको बताना है। तो ये हो जाता है आपका नवंबर 26 यानी 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को भारत का संविधान अंगीकृत एवं अधिनियमित हुआ था। और ये हो जाता है हमारा 60 नंबर। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का जन्म और मृत्यु कब हुई है? जन्म हो जाता है इनका अठारह सौ इक्यानवे में और मृत्यु इनकी हो जाती है उन्नीस सौ छप्पन में। ठीक है, ये आपको याद रखना है, दोनों चीज़ें आपको याद रखनी है। अठारह सौ इक्यानवे में इनका जन्म कहाँ हुआ था? तो इनका जन्म हो जाता है चौदह अप्रैल अठारह सौ इक्यानवे में इनका जन्म हो जाता है। चौदह अप्रैल अठारह सौ इक्यानवे में ये आपका महू मध्य प्रदेश में इनका जन्म हो जाता है। और इनकी जो मृत्यु हुई है आपकी छः दिसंबर को हो जाती है और ये उन्नीस सौ छप्पन हो जाता है ईयर। ठीक है, और ये नई दिल्ली में इनकी मृत्यु हो जाती है। 61 की बात करेंगे। निम्नलिखित में किसने सुझाव दिया था कि भारत की स्वतंत्रता के बाद भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को एक राजनीतिक दल के रूप में भंग कर दिया जाना चाहिए? किसके, किसने सुझाव दिया था ये? तो ये हो जाते हैं आपके महात्मा गांधी। महात्मा गांधी ने सुझाव दिया था कि भारत की स्वतंत्रता के बाद कांग्रेस को जो है भंग कर दिया जाना चाहिए।
62 हो जाता है। अपनी राष्ट्रवादी प्रतिक्रिया में भारतीय संविधान के निर्माताओं ने अल्पसंख्यकों के हितों तथा भावनाओं के महत्व को कम करके आंका है। यह कथन किसका हो जाएगा? तो ये कथन हो जाता है आपका आइवर जेनिक्स का, ठीक है, ये आइवर जेनिक्स का कथन हो जाता है। 63 की बात करेंगे, किसने कहा था संविधान सभा कांग्रेस थी और कांग्रेस भारत था? ये किसके द्वारा कहा गया है? तो ये कहा गया है आपका ऑस्टिन के द्वारा, ठीक है, ऑस्टिन के द्वारा कहा गया था संविधान सभा कांग्रेस थी और कांग्रेस जो है भारत था। और ये भी क्वेश्चन जो है बार बार आपकी परीक्षा में पूछा जाता रहा है। 64 की बात करेंगे, भारतीय संविधान सभा में कुल कितनी महिलाएं सदस्य थी? कितनी महिलाएं सदस्य हो जाती हैं भारतीय संविधान सभा में? तो ये हो जाती हैं कुल 15 महिला सदस्य हो जाती हैं संविधान सभा के समय। 65 की बात करेंगे, निम्नलिखित में से संविधान सभा की संघ संविधान समिति का अध्यक्ष कौन था? संविधान सभा की संघ संविधान समिति का अध्यक्ष कौन था? तो ये हो जाते हैं आपके जवाहरलाल नेहरू। और यहाँ हम देख लेते हैं कौन कौन जो है इनसे संबंधित हो जाते हैं। संविधान सभा की प्रमुख समितियां और उनके अध्यक्ष जो है इस प्रकार हो जाते हैं। इधर आपकी समिति दी गई है और इधर आपके अध्यक्ष हो जाते हैं। कौन कौन से हो जाते हैं ये हम एक बार में समझ लेते हैं। संघीय संविधान समिति, इसके जो अध्यक्ष हैं ये आपके पंडित जवाहरलाल नेहरू हो जाते हैं। प्रक्रिया विषयक नियमों संबंधी समिति, ये आपके डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद हो जाते हैं। संचालन समिति के जो अध्यक्ष हैं वो कौन हो जाएंगे? तो ये आपके हो जाते हैं डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। प्रारूप समिति की बात की गई है, ये कई बार जो है पूछा जाता है, तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर हो जाते हैं प्रारूप समिति के अध्यक्ष। मौलिक अधिकारों, अल्पसंख्यकों एवं जनजातीय और अपवर्जित क्षेत्रों संबंधी सलाहकार समिति के जो अध्यक्ष हैं ये आपके सरदार वल्लभ भाई पटेल हो जाते हैं। कुछ और भी हैं, ये भी हम समझ लेते हैं। मूल अधिकार उपसमिति के अध्यक्ष ये आपके जे बी कृपलानी हो जाते हैं। अल्पसंख्यक उपसमिति ये आपके एच सी मुखर्जी हो जाते हैं। संघीय शक्तियां संबंधी ये आपके पंडित जवाहरलाल नेहरू हो जाते हैं। और प्रांतीय संविधान समिति के अध्यक्ष सरदार वल्लभ भाई पटेल हो जाते हैं। ये भी जो है कई बार आपकी परीक्षा में पूछा जाता है। कार्य संचालन के जो अध्यक्ष हैं ये आपके हो जाते हैं के एम मुंशी। इंपॉर्टेंट कौन कौन से हो जाते हैं? एक तो आपके प्रांतीय संविधान समिति के अध्यक्ष ये आपके सरदार वल्लभ भाई पटेल हो जाते हैं। एक आपके प्रारूप समिति के अध्यक्ष पूछे जाते हैं, आपके भीमराव अंबेडकर हो जाते हैं। ये सबसे ज़्यादा जो आपसे पूछे जाते हैं। संविधान सभा की प्रांतीय संविधान समिति के अध्यक्ष कौन था, कौन हो जाता है अध्यक्ष, ये आपको बताना है। तो ये हो जाते हैं आपके सरदार पटेल, सरदार वल्लभ भाई पटेल हो जाते हैं संविधान सभा की प्रांतीय संविधान समिति के अध्यक्ष।
भारतीय संविधान सभा की प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन हो जाते हैं? प्रारूप समिति के अध्यक्ष आपसे पूछे गए हैं और ये हो जाते हैं आपके डॉक्टर बी आर अंबेडकर। ठीक है, ये प्रारूप समिति के अध्यक्ष हो जाते हैं और ये क्वेश्चन आपसे RO ARO की परीक्षा में ही पूछ लिया गया है। भारतीय संविधान सभा की प्रारूप समिति का अध्यक्ष कौन था? प्रारूप समिति का अध्यक्ष आपसे पूछा गया है। यहाँ भी आपका करेक्ट आंसर आपका हो जाता है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। ठीक है, ये सब भारतीय संविधान सभा की प्रारूप समिति के अध्यक्ष हो जाते हैं। 69 की बात करेंगे, डॉक्टर बी आर अंबेडकर की अध्यक्षता में संविधान सभा की प्रारूप समिति में कितने अन्य सदस्य हो जाते हैं? प्रारूप समिति में कितने अन्य सदस्य हो जाते हैं ये आपको बताना है। संविधान सभा की प्रारूप समिति में ये टोटल जो है सात सदस्य हो जाते हैं और एक जो है ये अंबेडकर इनके जो है अध्यक्ष हो जाते हैं और बाकी जो है इनके अलावा आपके छह सदस्य बच जाते हैं। ठीक है, आपसे पूछा गया अंबेडकर के अलावा कितने सदस्य थे, तो ये हो जाते हैं आपके छह सदस्य। ठीक है, इनके अलावा छह सदस्य आपके बच जाते हैं। टोटल आपसे पूछा जाएगा तो आपको आंसर लगा देना है सात। सत्तर की बात करेंगे, संविधान पांडु लेखन समिति का निम्न में से कौन सदस्य नहीं था? पांडु लेखन समिति का कौन सदस्य नहीं था? तो ये हो जाते हैं आपके जवाहरलाल नेहरू। और इसमें कौन कौन से सदस्य हो जाते हैं? ये आपके मोहम्मद सादुल्ला हो जाते हैं, के एम मुंशी हो जाते हैं और ए के अय्यर भी हो जाते हैं। लेकिन जवाहरलाल नेहरू संविधान की पांडु लेखन समिति में नहीं थे। 71 की बात करेंगे, संविधान सभा के डॉक्टर बी आर अंबेडकर की अध्यक्षता में प्रारूप समिति का गठन कब किया गया था? प्रारूप समिति का गठन ये हो जाता है आपका 29 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को डॉक्टर बी आर अंबेडकर की अध्यक्षता में प्रारूप समिति का गठन किया गया था। 72 की बात करेंगे, संविधान निर्मात्री परिषद की झंडा समिति के अध्यक्ष कौन थे? झंडा समिति के अध्यक्ष आपसे पूछे गए हैं और ये बार बार आपकी में पूछा जाता है। तो ये हो जाते हैं आपके डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। झंडा समिति के अध्यक्ष आपके डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद हो जाते हैं। 73 की बात करते हैं, भारत के संविधान में उद्देशिका का विचार लिया गया है। ये कहाँ से लिया गया है उद्देशिका का विचार? तो ये हो जाता है आपका यूएसए के संविधान से भारत के संविधान में उद्देशिका का विचार लिया गया है। और अगर आप चैनल पे नए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को अपने दोस्तों में भी शेयर कर सकते हैं और हमारे टेलीग्राम और व्हाट्सएप चैनल से जुड़ने के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।
भारतीय राजनीतिक व्यवस्था में इनमें से कौन सर्वोच्च हो जाता है? भारतीय राजनीतिक व्यवस्था में आपसे पूछा गया कौन सर्वोच्च हो जाता है, तो ये हो जाता है आपका संविधान। संविधान भारतीय राजनीतिक व्यवस्था में सबसे सर्वोच्च हो जाता है। 75 की बात करेंगे। भारत में न्यायिक पुनरीक्षण यानी जुडिशियल रिव्यू की संकल्पना निम्नांकित देश से देश के संविधान से ली गई है। किस देश के संविधान से ली गई है जुडिशियल रिव्यू की संकल्पना? तो ये हो जाता है आपका संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान से भारत में न्यायिक पुनरीक्षण की संकल्पना ली गई है। न्यायिक पुनर्विलोकन की व्यवस्था हो जाती है, ये कहाँ से ली गई है? तो ये हो जाता है आपका भारत और यूएसए में हो जाती है न्यायिक पुनर्विलोकन की व्यवस्था, ये भारत और यूएसए में हो जाती है। निम्नलिखित में कौन सा लक्षण भारतीय परिसंघ और अमेरिकी परिसंघ में समान रूप से पाया जाता है? कौन सा है जो समान रूप से पाया जाता है भारतीय परिसंघ और अमेरिकी परिसंघ में? तो ये हो जाता है आपका संविधान के निर्वाचन के लिए परिसंघीय उच्चतम न्यायालय, ये भारतीय परिसंघ और अमेरिकी परिसंघ में समान रूप से पाया जाएगा। 78 की बात करेंगे। भारत की संघात्मक व्यवस्था निम्नलिखित में से किस देश से संबंधित हो जाती है? संघात्मक व्यवस्था की बात की गई है तो ये आपकी हो जाती है कनाडा से, ठीक है, कनाडा से ली गई है आपकी भारत में संघात्मक व्यवस्था। भारतीय संघवाद किस देश की पद्धति पर आधारित हो जाता है? भारतीय संघवाद किस देश की पद्धति पर आधारित है? तो ये भी आपका कनाडा हो जाता है। 80 नंबर देखते हैं। भारतीय संविधान में राज्यों का संघ की संकल्पना को प्राप्त किया गया है। राज्यों की संघ की संकल्पना को प्राप्त किया गया है, तो ये हो जाता है आपका ब्रिटिश नॉर्थ अमेरिका अधिनियम से। ब्रिटिश नॉर्थ अमेरिका अधिनियम से भारतीय संविधान में राज्यों की संघ की संकल्पना को प्राप्त किया गया है। भारत के संविधान में सम्मिलित समवर्ती सूची किस देश की देन हो जाती है? किस देश की देन है भारत के संविधान में सम्मिलित समवर्ती सूची? तो समवर्ती सूची ये आपकी हो जाती है ऑस्ट्रेलिया से, ठीक है, समवर्ती सूची आपकी ऑस्ट्रेलिया से ली गई है। भारत ने समवर्ती सूची की संकल्पना उद्धृत की है। क्वेश्चन को आपसे घुमा फिरा कर एग्जामिनर किसी भी तरह से पूछ सकता है और इसका भी करेक्ट आंसर आपका हो जाता है ऑस्ट्रेलिया के संविधान से, ठीक है, ऑस्ट्रेलिया के संविधान से भारत ने समवर्ती सूची की संकल्पना उद्धृत की है।
83 की बात करेंगे। भारत के संविधान निर्माताओं ने सातवीं अनुसूची में वर्णित समवर्ती सूची की अवधारणा को ग्रहण किया था। सातवीं अनुसूची में वर्णित समवर्ती सूची की अवधारणा को ग्रहण किया गया था, तो ये भी आपका ऑस्ट्रेलिया के संविधान से हो जाता है। और यहाँ भी जो है समवर्ती सूची से क्वेश्चन दिया गया है। भारत के संविधान में समवर्ती सूची की अवधारणा गृहीत की गई है, तो ये हो जाता है आपका ऑस्ट्रेलिया के संविधान से समवर्ती सूची की अवधारणा गृहीत की गई है। 85 की बात करेंगे। भारतीय संविधान में राज्य के नीति निदेशक तत्वों की संकल्पना किस देश के संविधान पर आधारित हो जाती है? राज्य के नीति निदेशक तत्वों की बात की गई है और इसका करेक्ट आंसर हो जाता है आपका आयरलैंड के संविधान से। ठीक है, आयरलैंड से ली गई है भारतीय संविधान में राज्य के नीति निदेशक तत्वों की संकल्पना। 86 की बात करेंगे। भारतीय संविधान में अन्य देशों के संविधान से कुछ विशिष्टताओं को लिया गया है। किस देश का राज्य के नीति निदेशक तत्व के निर्माण में योगदान है? तो इसका भी करेक्ट आंसर आपका हो जाता है आयरलैंड। ठीक है, ये आपको देख लेना है और ये वो क्वेश्चन है जो बार बार आपकी परीक्षाओं में पूछे जाते रहे हैं। राज्यसभा के गठन में प्रतिभा, अनुभव एवं सेवा को प्रतिनिधित्व देने में भारतीय संविधान निर्माता निम्नांकित उदाहरण से प्रभावित हुए थे। किससे प्रभावित हो जाते हैं? तो ये हो जाता है आपका आयरिश गणतंत्र से। ठीक है, प्रतिभा, अनुभव, सेवा को प्रतिनिधित्व देने में भारतीय संविधान निर्माता ये आपके आयरिश गणतंत्र से प्रभावित हो जाते हैं। और यहाँ हम देख लेते हैं मूल अधिकार। मूल अधिकार आपके संयुक्त राज्य अमेरिका से लिए गए हैं। शासन की संसदीय प्रणाली ये आपकी ब्रिटेन से ली गई है। आपात उपबंध की बात करेंगे ये आपका जर्मनी से हो जाता है और राज्य के नीति निदेशक तत्व ये आपके आयरलैंड से हो जाते हैं। निम्नलिखित में कौन सा एक युग्म सही सुमेलित नहीं है? नहीं है ये आपको बताना है। इधर आपके प्रावधान हो जाते हैं, इधर आपके स्रोत हो जाते हैं। कौन सा किससे संबंधित नहीं है ये आपको बताना है। मौलिक अधिकार की बात करेंगे ये आपका संयुक्त राज्य अमेरिका से हो जाते हैं। राज्य के नीति निदेशक तत्व ये आपके आयरलैंड से लिए गए हैं। केंद्र की अवशिष्ट शक्तियां ये आपकी ऑस्ट्रेलिया से नहीं है, ये आपका गलत हो जाएगा। और आपातकालीन शक्तियां ये आपकी जर्मनी से ली गई है। आपसे पूछा गया कौन सा सुमेलित नहीं है, तो सी आपका सुमेलित नहीं है। ऑस्ट्रेलिया के संविधान से आपकी समवर्ती सूची ली गई है। ठीक है, ये आपको याद रखना है, समवर्ती सूची आपकी ऑस्ट्रेलिया से ली गई है।
भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्यों का विचार लिया गया है। मौलिक कर्तव्यों का विचार कहाँ से लिया गया है? तो मौलिक कर्तव्यों का विचार ये आपका रूस यानी पूर्व सोवियत संघ के संविधान से लिया गया है, ठीक है। पहले इसको सोवियत संघ कहा जाता था, अब इसको रूस कहा जाता है। भारतीय संविधान में सन्निहित मूल अधिकारों की अवधारणा किस देश के संविधान से गृहीत की गई है? मूल अधिकारों की बात हो रही है और ये हो जाता है आपका संयुक्त राज्य अमेरिका, ठीक है। मूल अधिकार जो है ये आपके संयुक्त राज्य अमेरिका से ही लिए गए हैं। 91 की बात करेंगे। भारतीय संविधान में मूल अधिकारों का विचार लिया गया है। मूल अधिकारों का विचार लिया गया है तो मूल अधिकार हो जाते हैं आपके अमेरिका के संविधान से। 92 देख लेते हैं। मौलिक अधिकारों की अवधारणा ली गई है। मौलिक अधिकारों की अवधारणा ये कहाँ से ली गई है? तो ये हो जाता है आपका यूएसए के संविधान से मौलिक अधिकारों की अवधारणा ली गई है। लिखित संविधान का प्रारंभ किस देश से हुआ है? लिखित संविधान का प्रारंभ तो ये हो जाता है आपका अमेरिका से। अमेरिका में हो जाता है लिखित संविधान का प्रारंभ। 94 की बात करेंगे। भारतीय संविधान को कितने भागों में विभाजित किया गया है? कितने भाग हो जाते हैं भारतीय संविधान में? तो टोटल भाग जो हैं इसमें हो जाते हैं आपके 22। तो संविधान में भाग तो हो जाते हैं 22, लेकिन अगर इनको गिनती की दृष्टि से देखते हैं, अगर गणना इनकी करनी है तो ये जो है टोटल जो है 25 हो जाते हैं, ठीक है। टोटल हो जाते हैं 25 और भाग केवल इसमें हो जाते हैं 22। किसी में जो है कै और ये जुड़ जाते हैं तो इनको लगाकर जो है टोटल ये 25 हो जाते हैं। 95 की बात की गई है। निम्नलिखित में कौन एक सुमेलित नहीं है, ये आपको बताना है। सुमेलित कौन सा नहीं है। नागरिकता की बात करेंगे, ये आपका संविधान के भाग 2 से हो जाती है। मौलिक अधिकार ये भाग 3 में दिए गए हैं। मौलिक कर्तव्य ये आपके भाग 6 में नहीं दिए गए हैं, ये आपका गलत हो जाता है। मौलिक कर्तव्य ये आपके भाग 4 में दिए गए हैं, ठीक है। भाग 4 के ये में दिए गए हैं आपके मौलिक कर्तव्य, और ये जो है आपका गलत हो जाता है। आपसे पूछा गया सुमेलित कौन सा नहीं है, तो सी आपका सुमेलित नहीं है। 96 की बात करेंगे। हमारे संविधान के किस भाग में 3 सोपानों में पंचायतें बनाने की परिकल्पना की गई है? पंचायतें बनाने की परिकल्पना की गई है तो पंचायतों की बात करते हैं भाग 9 में, ठीक है। भाग 9 में सोपानों से पंचायत बनाने की परिकल्पना की गई है।
97 की बात करेंगे, भारतीय संविधान का कौन सा भाग और अध्याय संघ और राज्यों के बीच विधायी संबंध के बारे में सही है? कौन सा सही हो जाता है? तो ये हो जाता है आपका भाग 11 और अध्याय 1, ठीक है, संघ और राज्यों के बीच विधायी संबंधों के बारे में। 98 की बात करेंगे, निम्नलिखित में कौन सा एक युग्म सही सुमेलित है? सही सुमेलित कौन सा हो जाएगा ये आपको बताना है। संविधान का दूसरा भाग मौलिक अधिकार, ये आपका गलत हो जाता है। संविधान का तीसरा भाग नागरिकता, ये भी गलत हो जाता है। संविधान का चौथा क्या भाग ये मौलिक कर्तव्य, ये आपका करेक्ट हो जाता है। संविधान का पांचवा भाग राज्य के नीति निदेशक तत्वों से, तो ये भी आपका गलत हो जाता है। आपसे पूछा गया सही कौन सा, तो सही केवल सी हो जाता है, ठीक है। संविधान का चौथा क्या भाग ये मौलिक कर्तव्यों से संबंधित हो जाता है। यहाँ हो जाता है क्वेश्चन नंबर 99, निम्न में कौन एक सुमेलित नहीं है, ये आपको बताना है कौन सा सुमेलित नहीं है। नागरिकता की बात करेंगे, ये आपका भाग दो से संबंधित हो जाएगा। संघ राज्य क्षेत्र की बात करेंगे, ये आपका भाग सात से संबंधित नहीं है, ये आपका हो जाता है गलत। और ये जो है आपका भाग आठ से संबंधित हो जाता है, ठीक है। संघ राज्य क्षेत्र ये आपके भाग आठ से संबंधित हो जाते हैं। नगर पालिकाएं ये आपके भाग नौ के ए से संबंधित हो जाती है और निर्वाचन जो है ये भाग पंद्रह से संबंधित हो जाते हैं। आपसे पूछा गया कौन सा सुमेलित नहीं है, तो ये आपका बी जो है ये आपका सुमेलित नहीं है। और ये क्वेश्चन आपसे RO ARO की परीक्षा में ही पूछा गया है और इसी तरह के क्वेश्चन जो है हर बार आपकी परीक्षा में देखने को मिलते हैं। निम्नलिखित में कौन भारतीय संविधान के अंतर्गत सही सुमेलित नहीं है? कौन सा है जो इनमें से सही सुमेलित नहीं है? पंचायतों की बात करेंगे, ये भाग नौ से संबंधित हो जाएगा। नगर पालिकाएं ये नौ कैसे संबंधित हो जाएंगी। सहकारी समिति भाग नौ ख से संबंधित हो जाएंगी। अधिकरण की बात करेंगे, ये आपका भाग दस से संबंधित नहीं है, ये आपका हो जाता है गलत। और आपसे पूछा गया कौन सा जो है सुमेलित नहीं है, तो डी आपका सुमेलित नहीं है। और ये जो है आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन हो जाता है, क्वेश्चन नंबर 101, संविधान के किस भाग में पंचायती राज व्यवस्था संबंधी प्रावधान दिए गए हैं? पंचायती राज व्यवस्था संबंधी प्रावधान आपसे पूछे गए हैं, तो ये कौन सा हो जाता है? तो ये हो जाता है आपका भाग नौ। भाग नौ में आपका पंचायती राज व्यवस्था संबंधी प्रावधान दिए गए हैं। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को अपने दोस्तों में भी शेयर कर सकते हैं और हमें मोटिवेट करने के लिए एक लाइक भी आप कर सकते हैं। और हमारे टेलीग्राम और व्हाट्सअप चैनल से जुड़ने के लिए लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और इस वीडियो में हमने आपको दे दी है हंड्रेड क्वेश्चन और ये सारे जो है आपके लिए इम्पोर्टेंट हो जाते हैं। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और तब तक के लिए नमस्कार।